हे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और न्यू एंड एक्साइटिंग वीडियो में। One plus Nord मतलब क्या ही हाइप मचा के रखा था, क्या ही कहा जाए, मतलब इतनी हाइप मचा के रखी थी और निकला क्या, मतलब खोदा पहाड़ निकली चुईया। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं one plus Nord के कुछ यूनिक फीचर्स के बारे में और कुछ बुराइयों के बारे में, मतलब प्रॉस के बारे में और कॉन्स के बारे में। और दोस्तों one plus Nord के रिगार्डिंग ही मैंने एक पोल डाला था जिसमें से कि 29% लोग कहते हैं हाँ मतलब अच्छा फ़ोन है, और 71% लोग ने बोला कि भाई मेरे बजट के बाहर है, मतलब थोड़ा सा ओवर प्राइज्ड है, और डेफिनेटली ये ओवर प्राइज्ड है। चलो कैसे मैं आपको बताता हूँ, तो स्टार्ट करते हैं पहले प्रॉस से। लेकिन दोस्तों उसके पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, मुझे पहली बार सुन रहे हो, तो मेरे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लो ताकि आपसे कोई भी मेरी वीडियो मिस ना हो। तो चलो बात करते हैं one plus Nord के डिज़ाइन के। तो दोस्तों डिज़ाइन इसका बहुत ही अच्छा है, थोड़ा कर्व डिज़ाइन है, जो ग्लास बॉडी है ना वो काफ़ी अच्छी लगती है, मतलब दो कलर में आता है, एक ब्लू कलर स्काई ब्लू और ब्लैक में, दोनों ही तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन है। मतलब डिज़ाइन अच्छी है, बिल्ड प्रीमियम लगता है। और इसके डिस्प्ले की बात करूँ तो 6.44 inches की एमोलेड डिस्प्ले है, और डेफिनेटली मैं बोलूँगा डिस्प्ले एक प्रॉज है क्योंकि आपको इसमें एमोलेड के साथ साथ 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है दोस्तों। मतलब हाँ, इस प्राइस में, मतलब 25,000 के प्राइस में ये एमोलेड डिस्प्ले साथ में 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट बड़ी बात है। उसके बाद दोस्तों इसकी बैटरी इकतालीस सौ पंद्रह four one one five M H की बैटरी मिलती है, साथ में आपको 30 वाट का फास्ट चार्जिंग मिलता है, मतलब वाप चार्जर मिलता है, जो कि आपके फ़ोन को डेफिनेटली एक घंटे के अंदर चार्ज कर देगा। मतलब आपका फ़ोन आधे घंटे में 70% चार्ज हो जाएगा। तो ये इसका बहुत बड़ा कॉन है। उसके बाद दोस्तों Snapdragon 765 जो इसका प्रोसेसर है वो काफ़ी कैपेबल प्रोसेसर है, 5G processor है, गेमिंग प्रोसेसर है, मतलब जो भी कह लो काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। साथ में इसका जीपीयू भी काफ़ी तगड़ा है, मतलब आप गेम वगैरह खेलोगे ना तो आपको लगेगा नहीं कि आप मतलब कोई भी लैग वगैरह आपको कहीं देखने को नहीं मिलने वाला। और दोस्तों Snapdragon 765 में आपको 5G तो मिलता है, साथ में नेविक का भी सपोर्ट मिलता है। भाई तो इंडियन है तो तारीफ तो बनती है। हाँ, तो इसमें आपको नेविक जीपीएस भी मिल जाएगा, मतलब नेविक का सपोर्ट मिल जाएगा, नेविक से आप नेविगेट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इसके कैमरा की बात करते हैं तो I max five eighty six वाला सेंसर है, 48 मेगापिक्सल का। देखो बहुत अच्छा तो नहीं है बट सेंसर अच्छा है, 48 मेगापिक्सल का है, कैपेबल सेंसर है और इसे वन प्लस और अच्छा बना देता है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर मिलता है, 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। और इतना ही नहीं दोस्तों, मैं इसके सिर्फ सेंसर की वजह से नहीं बोल रहा हूँ कैमरा अच्छा है, आपको इसमें ओ I S और ई I S का भी सपोर्ट मिलता है। मतलब 25,000 में आपको ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन मिल जाती है, जो कि हमें सिर्फ फ्लैगशिप फ़ोनों में ही देखने को मिलती है। तो यहाँ पे भी आपको ये देखिए काफ़ी अच्छा काम किया है। उसके बाद दोस्तों आपको फ्रंट में डुअल सेल्फी कैमरा मिल जाता है, 32 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है सामने की तरफ और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड ई I S इसमें भी आपको मिल जाता है। और साथ ही साथ आपको इसमें 4K की रिकॉर्डिंग मिल जाती है, जो कि एक अच्छी बात है। मतलब फ्रंट कैमरा से आप 4K में रिकॉर्डिंग कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों इसमें आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, ब्लूटूथ की 5.1 कनेक्टिविटी है, एन एफ सी है, नेविक जी पी एस है और फाइनली जो इसका ऑक्सीजन ओ एस है। और दोस्तों कहीं ना कहीं अगर ऑक्सीजन ओ एस नहीं होता ना तो ये स्मार्टफोन उतना अच्छा नहीं होता। तो आप मुझे बताओ कि अगर वन प्लस के डिवाइस से ऑक्सीजन ओएस हटा दिया जाए तो वो कौन सी कंपनी का स्मार्टफोन होगा? ये जवाब आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर से देना। उसके बाद दोस्तों आपको इसमें कोई भी ब्लोटवेयर नहीं मिलता, जो कि एक स्मार्टफोन को बहुत अच्छा बनाता है। मतलब ब्लोटवेयर नहीं है, कोई भी चाइनीज़ ऐप नहीं है, फालतू ऐप्स नहीं है। तो ये होगा इसके दोस्तों प्रॉस। अब बात करते हैं कॉन्स, इसके कॉन्स क्या क्या हैं। तो पहले तो कौन आ जाता है इसका फ्रेम, मतलब आपको कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव मिलता है आगे पीछे दोनों, लेकिन जो इसका फ्रेम है ना इस स्मार्टफोन का वो है प्लास्टिक का। तो उससे यहाँ पर थोड़ी सी वन प्लस ने कंजूसी की है और आपको प्लास्टिक फ्रेम देकर ना वो प्रीमियमनेस इसकी हटा दी है। मतलब उतना प्रीमियम नहीं लगता अगर आप अपने हाथ में कोई प्लास्टिक का फ्रेम का स्मार्टफोन पकड़ते हो तो। उसके बाद आपको इसमें से हेडफोन जैक निकाल दिया है, मतलब हेडफोन जैक कितना इंपॉर्टेंट होता है ये नॉर्मल आप समझते ही होगे। नॉर्मल ट्रैवल कर रहे हो कहीं भी, मतलब एक सस्ता सा सौ रुपये का भी ईयरफोन आप लगा सकते हो हेडफोन जैक हो तो। वहीं पर अगर हेडफोन जैक नहीं है तो आपको फिर कोई वायरलेस ईयरफोन लेना होगा, या फिर एक अपने साथ डोंगल हमेशा लेके चलो जो कि कनेक्ट करे सी टाइप से आपके three point five M M jack को कनेक्ट करे। उसके बाद दोस्तों कैमरा, कैमरा में एक कौन सबसे बड़ा ये है ना कि आपको इसमें मैक्रो दे दिया है जो कि आजकल कोई यूज़ नहीं करता। अगर उसकी जगह पे यही टेलीफोटो देता दोस्तों तो काफ़ी अच्छा होता है। अगर मैं बात करता हूँ किसी भी स्मार्टफोन जो इस रेंज में है, चाहे Realme X two Pro, Realme X, सब में आपको टेलीफोटो लेंस मिलता है। तो इसमें भी मुझे लगता है टेलीफोटो लेंस देना चाहिए था, मेरा ऐसा ओपिनियन है। आप क्या सोचते हो इसके बारे में कमेंट सेक्शन में बता सकते हो मुझे। उसके बाद दोस्तों फाइनल जो सबसे बड़ा कौन मुझे लगा ना इसकी प्राइस। अब हाँ कुछ लोग बोलोगे प्राइस ज़्यादा नहीं है, वन प्लस अच्छा स्मार्टफोन। देखो जो मैंने पोल रखा था उसमें भी सेवेंटी वन परसेंट लोगों ने बोला कि ये मेरे बजट के बाहर है। उसके साथ साथ अगर मैं बात करता हूँ six G B RAM sixty four G B ROM की, तो ये आपको मिलता है पच्चीस हज़ार रुपये में। और यार डेफिनेटली कोई पच्चीस हज़ार खर्च कर रहा है तो ये नहीं सोचेगा कि उसको मेमोरी कार्ड का सपोर्ट ना मिले। आपको इसमें मेमोरी कार्ड का सपोर्ट नहीं मिलता तो आप एक्सपेंड नहीं कर सकते। मतलब अगर आप पच्चीस हज़ार का स्मार्टफोन ले भी ले रहे हो तो आपको मेमोरी की कमी पड़ ही जाएगी, क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ sixty four G B ROM मिलने वाला है। लेकिन अगर उसके हायर वेरिएंट की बात करते हो तो वो थोड़ा सेटिस्फाइंग है, मतलब eight G B RAM one twenty eight G B ROM अट्ठाईस हज़ार में मिलता है। उसके बाद दोस्तों अगर तीस हज़ार आप खर्च करते हो ना तो आपको बारह जी बी रैम दो सौ छप्पन जी बी रोम मिल जाता है। मतलब मैं तो सजेस्ट करूंगा कि आप अगर खरीदना ही है ना तो सिर्फ तीस हज़ार वाला खरीदो, क्योंकि definitely six G B RAM sixty four G B useless है मुझे लगता है ऐसा, क्योंकि आपको एस डी कार्ड सपोर्ट नहीं मिलता। उसके बाद अगर आप अट्ठाईस हज़ार दे ही रहे हो तो थोड़ा सा और दो हज़ार और लगा लो, आपको चार जी बी एक्स्ट्रा रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी एक्स्ट्रा रोम मिल जाएगा। तो मुझे लगता है ये बेटर डील होगी। और दोस्तों एक और कौन इसका सबसे बड़ा ये है ना कि जो सिक्स जी बी रैम और sixty four G B variant जो लोग खरीदना चाहते हैं, जो लोग तीस हज़ार नहीं खर्च करना चाह रहे, जो सोचे पच्चीस हज़ार में ही मैं ये स्मार्टफोन ले लूँ, उनके लिए बुरी बात ये है ना कि ये स्मार्टफोन लॉन्च तो अभी हो गया लेकिन सेल पर नहीं आएगा अभी। मतलब सितंबर में, सोच रहे हो आप, जुलाई में फ़ोन लॉन्च हुआ, अगस्त में सेल है, सितंबर में आपको देखने को मिलेगा सिक्स जी बी और सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट। तो ये सबसे बुरी बात है। मतलब यार वन प्लस जानबूझ के ऐसा कर रहा है क्या कि इस वेरिएंट को लाया ही नहीं ताकि कोई इस वेरिएंट को खरीदे ही ना और इसका बारह जी बी वाला मतलब समझ रहे हो ना दिल की बात को, मतलब ऐसा मार्केटिंग मुझे ऐसा लगता है। और दोस्तों स्टार्टिंग में वन प्लस क्या था ना कि वो भी बीस हज़ार से ही स्टार्ट किया था, पंद्रह बीस हज़ार का फ़ोन बनाता था। उसके बाद धीरे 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 बढ़ता गया और चालीस पचास हज़ार साठ हज़ार तक फ़ोन बनाने लगा। अगर आप वन प्लस को किसी और कॉम्पिटिटर से कंपेयर करो, चाहे Realme X two Pro से कंपेयर कर लो, देखो यार डेफिनेटली कहीं ना कहीं ये सारी चारों कंपनियाँ ना, ओप्पो, वीवो, रियलमी और वन प्लस, ये एक ही कंपनी है, ठीक है, बस नाम बदल बदल के एक ही कंपनी इनको हैंडल करती है। तो इस तरीके से देखा जाए तो Realme X2 Pro इससे बेटर स्मार्टफोन है। इवन अगर आप LCD display से काम चला सकते हो ना तो Realme x3 भी अच्छा स्मार्टफोन है, क्यों-, क्योंकि आपको इसमें सिक्सटी एक्स का जूम सपोर्ट मिलता है, मतलब जो कि एक बहुत अच्छी बात है। तो आप देख लो, आप अगर नहीं भी चाहते तो ये स्मार्टफोन ले सकते हो, डेफिनेटली अच्छा स्मार्टफोन, में कोई बुराई नहीं करा, मैं आपको सिर्फ बता रहा हूँ कि इस रेंज में हमें और अच्छे स्मार्टफोन देखने को मिलते हैं। बस यहाँ पे बात यह है ना कि वो जो वन प्लस की वैल्यू बन चुकी है वो एक अच्छी वैल्यू है, और जो ऑक्सीजन ओएस की रेपुटेशन है वो और सारे ओएस से बेटर है। इसके वजह से ये स्मार्टफोन देखा जाए तो ठीक ठाक प्राइस में लॉन्च है, लेकिन अगर आप खरीदना चाह रहे हो तो आप अट्ठाईस हज़ार वाला खरीदो या फिर आप तीस हज़ार वाला बेटर खरीदो, क्योंकि आपको 664 वाला सितंबर के पहले देखने को नहीं मिलने वाला। तो फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। मेरे भाई अगर आपको वीडियो पसंद आई ना, थोड़ी सी भी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मैं मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए गुड बाय।